हेई वीटिफुल वेलकम बैक टू माई चैनल ग्लैम बित पारल केशब कैसे हो आप सब तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हैं मीशो के कुछ जीमी चू साडियां क्योंकि मैं जब भी अपना इंस्टा ओपन करती हूँ ना मेरे फीड में जीमी चू साडिय जीमी चू साडिय सीमू साडिय उनके अलावा कोई दूसरी चीज आती ही नहीं है और वो साडियां बहुत ज़्यादा कोश्टली भी हैं जो इंस्टा के पेच पड़ हैं मैंने सोचा क्यों ना हम मीशो से कुछ जीमी चू साडियां मंगाते हैं और देखते हैं कि वो कैसी आती है तो मैंने बहुत ज़्यादा सर्च कर करके मीशो से कुछ जीमी चू साडियां मंगाई हैं कुछ आ गई हैं और कुछ नहीं आई हैं तो जो आ गई हैं आज मैं उनक पर देखे हैं तो नेक्श्ट वीडियो होगा नहまだ मीशो ब्लाउज nih ios हॉल होगा और सु वीडियो को ज्यादा लेत ना करते हुए हम स्टार्ट करते हैं आज का हॉल तो करते हैं हमारी फर्स्ट साड़ी से तो самारी जो फरस्ट साड़ी वह यह साडि जिसको मैंने विएर किया हुए है वाई अब यह जो साडी है यह जिमीचू स्टाइल साडी है पट इसका जो फैब्रेक मीशों से वो जमीचू नहीं आया है यह काइंड ओफ कोई दूसरा सा फैबरिक है हम इसको नैट भी नहीं बोल सकते एंड पता नहीं यह जोड़ जट भी नहीं है अगर बात करें हम इस साड़ी की तो यह साड़ी ना मुझे बहुत अच्छी पैकेजिंग में रिसीव हुई थी मैं इंप्रेस होई ती इसकी पैक बहुत ज्यादा ब्यूटिफूल है इस तरीके से ना इस पे यह डिटेलिंग दी हुई है काफी ज्यादा अच्छा है अगर हम बात करें इस साड़ी के प्राइस की तो आप सुनके हैरान हो जाओगे इस साड़ी का इस साड़ी का जो प्राइस है वो है 984 यह 984 की है मुझे ब्लीब नहीं हुआ कंप्लीट थाउजन की भी नहीं है यह साड़ी तो उस हिसाप से ना इस साड़ी बहुत ज्यादा अच्छी है यह ब्लाउज का पीस इसके साथ आया है जिसमें सेम लेज दी हुई है जो पूरी साड़ी में है बाजू के लिए एंड यह पूरा फैब्र मतलब यह जो पिंक साड़ी है ना यह जिमी चू फैब्रिक की मोस्ट वाइरल साड़ी में से एक है इंस्टाग्राम पर देख लेते हैं अब यह मीशों पर किस क्वालिटी के साथ आई है बहुत ज्यादा सुन्दर रही है बहुत ज्यादा सुन्दर इस पे जो डिटेलिंग की हुई है ना यह परल की डिटेलिंग है आप देखिए जो पाइप होते है ना क्या बोलते हैं इसको मुझे पता नहीं है ऐसा कुछ डिटेलिंग की हुई है बहुत ज्यादा अच्छे से यह आप देखिए अगर आप देख पारे हो कैमरे में तो यह देखिए बहुत ज्यादा प्रिटी साडी है और अलोबर साडी बहुत ज्यादा सुंदर है एंड यह complete जीवीचू फैब्रिक है बहुत अच्छा वाला जीवीचू फैब्रिक है यह बहुत एजीली ड्रेग भी हो गया था complete साड़ी में नीचे की तरफ ये इस तरीके से काम दिया हुआ है पूरी साड़ी में complete 5.5 मीटर की ये साड़ी है and guys इसके साथ भी इस तरीके से blouse का fabric आया है ये देखिए आप ये blouse का piece है इसके साथ जिस पे same वही work किया हुआ है ये इसका blouse का piece है जो साड़ी में attachी आया है ये साड़ी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी इसका try on में side में आप लगाओंगी आप chat कर लेना and इसका color बहुत ज़्यादा beautiful है इसको आप पास से देखिए ये देखिए बहुत ज़्यादा beautiful साड़ी है इस साड़ी का price इंस्टा पे I think 3000 है सारे ही page पे 3000 एवर भी है इस साड़ी का price और बहुत ज़्यादा train कर रही है ये साड़ी so अब बात कर लेते हैं इस साड़ी के price की तो ये है 1103 1103 रुपे की ये मुझे मीशों से मिली है and इसकी quality में कोई compromise नहीं किया गया है and 1103 रुपे में ये complete worth है so guys आपको एक चीज बहुत अच्छे से clear कर दूँ मैं कि मीशों पे ना बहुत सारे seller है तो सबका अपने अपने product होते हैं आप जिस किसी की भी वीडियो देखकर साड़ी लेते हैं तो वो जो link दे sorry वो जो link दे उसी link से आप साड़ी लिया करो क्योंकि कुछ seller की साड़ीया मैंने देखी है मीशों पे उनमें हाँ पे pearl के detailing नहीं दी हुई है उनमें क्या किया हुआ है जो lace है ना lace होती है मतलब क्या बोलते है silver kind of lace जो होती है वो उन्होंने यहां पे लगा रखी है सिर्फ lace उसमें कोई pearl नहीं है कोई मोती नहीं है कोई stone नहीं है कुछ भी नहीं है वहाँ पे सिर्फ lace है और उसका कपड़ा भी थोड़ा अलग है तो आप जो भी साड़ी लो ना तो सेम अगर बहुत ज़्यादा परिशान कर रही है आप लिंक प्रोवाइड कर रहा है अब उसी लिंक से जा कर लो नहीं तो अलग-अलग seller है उनके अलग-अलग product है तो वाइदर वे इस साड़ी में कोई भी मुझे कमी नहीं लगी मुझे बहुत ज़्यादा प्यारी लगी है यह साड़ी बहुत अच्छे से इजीली ड्राप हो गई थी अच्छी साड़ी है अब बढ़ते हैं हमारी तीसरी साड़ी की तरफ एंड यह जो साड़ी है ना यह स्टा की मोस्ट वाइरल साड़ी है बढ़ अगेन यह भी जिमी चू फैब्रिक में नहीं आई है यह जो मुझे रिसीव हुई है यह जॉर्जट फैब्रिक में रिसीव हुई है बढ़ यह साड़ी बहुत ज़्यादा सुन्दर है बढ़त एकदम से ना चटाक लाल कलर है यह इस साड़ी का जो color है ना वो एकदम से चटाक लाल color है पर क्या ही बगद कहूं इसके color के वारे में बट एकदम से जो bridal वाला red color होता है ना ये उस red color में है एंड गाईज इस पूरी ही साड़ी पे एंड blouse पे ये इस तरीके का stone work दिया हुआ है बट ये जो stone work है ना ये ऐसे वाला नहीं है कि मतलब निकल निकल के सारे गिर जाएंगे बहुत अच्छे से paste किये हुए है इस पे इसका blouse काफी अच्छा है stitch है एंड मेरे को तो ना मेरा जो size है वो L है तो मुझे ना इस blouse को बिल्कुल ही fitting कराने की जरूद नहीं पड़ी थी ये मुझे बिल्कुल proper fit आ गया था तो अब हम देख लेते हैं हमारी साड़ी पूरी ही साड़ी में गाइज इस तरीके का cut work वाला border है all over साड़ी में गाइज ही cut work का काम हो रखा है इसमें पूरी साड़ी में सबसे पहले में इसका प्राइज आपको बता देती हूँ इसका प्राइज है कहां गया तेरा सो उन्नीस रुपे तो गाइज ये साड़ी मुझे मीशो से मिली है तेरा सो उन्नीस रुपे में विद इस्टिच ब्लाउज आप देखो अल ओवर साड़ी में इस तरीके का वर्क दिया हुआ है पूरी साड़ी में ये 5.5 मीटर की ये साड़ी है बहुत ज़्यादा प्यारी सी है मतलब अगर आप न्यू ब्राइड आएं आपको रेड कलर पहनना पसंद देना तो आप इस साड़ी को ट्राइ कर सकते हो अच्छी है जब मैंने इस साड़ी को ड्रेप किया था तो बहुत इजीली इसके प्लेट्स बन गई थे कोई दिक्कत नहीं आये थी प्लेट बनाने में साड़ी भी बहुत ज़्यादा प्यारी है जॉर्जट मैटेरियल है रेड कलर है अगर आप लेना चाहें तो डेफिनेटली ले सकते हैं यह जो यहरिंग्स है ना इनको भी मैंने रिसेंटली मीशो से परचेस किया है तो इन सारे प्रोड़क्ट के लिंक में आपको दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी आप चैक कर लेना वायद अभी मीशो पेना जो जिमीचू टाइप साड़ियां आई हुई है यह बहुत ज़्यादा जल्दी आउठोक हो जाती है तो आप चैक करते रहना अभी तो यह स्टोक में है यही था मेरा आज का हॉल वीडियो अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सस्क्राइब कर लेना गाइज मैं अभी लगातार मीशो के ही हॉल करने वाली हूँ क्योंकि अभी मुझे मीशो पर बहुत अच्छा अच्छा कलेक्शन दिख रहा है और मेरा बहुत ज़्यादा मन है मीशो से ब्लाउस हॉल करने का मैंने मीशो पर बहुत अच्छे अच्छे ब्लाउस देखी है तब तक के लिए वाई, टेक केर एंड मिलते हैं हमारे नक्स्ट वीडियो में बाई बाई